नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन मेट्रो न्यूज। आपके साथ मैं हूँ शंकर दत्त पंत। बुलेटिन की शुरुआत एक बड़ी खबर के साथ। गुरुग्राम से खबर है, जहाँ पर कोरोना लगातार रिकॉर्ड तोड़ रहा है। साइबर सिटी गुरुग्राम में तेजी से कोरोना के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के मामलों में इजाफा हुआ है। 2988 कोरोना के मरीज सामने आए हैं गुरुग्राम में। कोरोना से एक दिन में चार लोगों की मौत की खबर है, तो साइबर सिटी में मौत का आंकड़ा तीन सौ इक्यानवे तक पहुँच गया है। मौतों का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है, संक्रमितों की दर भी बढ़ती जा रही है, इसीलिए अब ये चिंता बढ़ा रहा है। तो ये आंकड़े पिछले 24 घंटे के। गुरुग्राम में भी कोरोना ने सारे रिकॉर्ड तोड़े हैं अब तक के, और हर दिन नए मामले सामने आ रहे हैं। तेजी से संक्रमण की दर किस तरह से फैलती जा रही है उसके आंकड़े गवाह हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 2988 मरीज सामने आए हैं और चार लोगों की मौत हुई है गुरुग्राम में कोरोना से। तो गुरुग्राम में कोरोना की स्थिति को देखते हुए हालाँकि कई गाइडलाइंस सरकार के ने जारी की हैं, लेकिन कुछ लोग उन गाइडलाइंस का पालन भी करते हुए कई बार नजर नहीं आते हैं। आगे बढ़ते हैं। गुरुग्राम में जनता के लिए, जनसाधारण की इंफॉर्मेशन के लिए एक पोर्टल यानी कि कोविड डॉट सीओएम खोला गया है और इस वेबसाइट के माध्यम से गुरुग्राम में सभी अस्पतालों में बेड की स्थिति क्या चल रही है, क्या आ, फिलहाल स्थिति है वहाँ पर, और इसको लेकर सारा जो डाटा है वो आपको इस वेबसाइट में मिल सकेगा। जिला उपायुक्त ने गुरुग्राम की जनता से यह आग्रह भी किया है कि कोरोना के पिचानवे से अट्ठानवे फीसदी केस हैं जो थोड़े से सिम्टम के साथ ही आते हैं और उनको घर पर ही मैनेज किया जा सकता है या फिर हल्की फुल्की ऑक्सीजन से उन्हें मैनेज किया जा सकता है। अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आया है तो सीधा अस्पताल के लिए ना जाएँ। अगर आप ज़्यादा बीमार महसूस कर रहे हैं तो ही अस्पताल जाएँ, ताकि अस्पताल सीरियस पेशेंट को वहां पर अटेंड कर सके। अब इस वेबसाइट के माध्यम से सभी प्रकार की जानकारियां भी हासिल की जा सकती है। कोविड से संबंधित कोई भी जानकारी इस वेबसाइट पर आपको तुरंत मिल जाएगी कि कहां पर कैंप लगे हैं, कहां पर कोविड की टेस्टिंग हो रही है और कहां पर कोविड के लिए बेड खाली हैं। गुरुग्राम पुलिस टीम ने अवैध शराब समेत एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। साथ ही आरोपी के कब्जे से पुलिस ने 243 शराब की छोटी बोतल बरामद की है। यह गिरफ्तारी पुलिस ने तिगरा गाँव के सेक्टर छप्पन से की है।
तो अवैध शराब के साथ एक आरोपी जिसको गिरफ्तार किया है पुलिस ने और इसके कब्जे से 243 शराब की जो बोतलें हैं वो फिलहाल बरामद कर ली है। और खबर फरीदाबाद से, जहां पर सेक्टर 24 की बेलमार्क कंपनी में एक युवक को कंपनी कर्मचारियों ने बंधक बनाकर बुरी तरह से पीटा है। बताया जा रहा है कि युवक पर चोरी का आरोप लगाते हुए कंपनी के दर्जनों कर्मचारियों ने युवक को बांधकर बुरी तरह से पीटा। पिटाई के चलते युवक पूरे शरीर पर चोट के निशान दिखा रहा था। साथ ही पीड़ित ने अपना मानसिक संतुलन भी खो दिया है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने इस पूरे मामले की छानबीन की और युवक को सिविल अस्पताल में भर्ती भी कराया। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। तो युवक पर चोरी का इल्जाम है और उसके बाद उसकी पिटाई की गई है। पुलिस फिलहाल इस पूरे मामले की जांच कर रही है, किस तरह से उसको पीटा गया है कंपनी के कर्मचारी को बंधक बनाकर, उसकी भी तस्वीरें सामने आई। और नोएडा में क्राइम ब्रांच और सेक्टर 20 पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां पर पुलिस ने 105 रेमडेसिविर इंजेक्शन बरामद किए हैं। रचित घई नाम के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार भी किया है, जो इस इंजेक्शन को अवैध तरीके से बेच रहा था। एक एक इंजेक्शन बीस हजार से चालीस हजार रुपए में बेचा जा रहा था। यह आरोपी कई इंजेक्शन अब तक बेच चुका है। इस आरोपी ने पंजाब से अवैध तरीके से इंजेक्शन हासिल किए थे। आपको बता दें कि आरोपी रचित घई गत्ते की फैक्ट्री है उसकी और उसकी उम्र तकरीबन बत्तीस साल है। नोएडा में वो रहता है और कई दिनों से अवैध तरीके से रेमडेसिविर इंजेक्शन को बेच रहा था, जिसको पुलिस ने अब गिरफ्तार कर लिया है। इससे पूछताछ भी कर रही है। और दिल्ली में लॉकडाउन लगने के बाद गौतम बुद्ध नगर में किराना स्टोर संचालकों ने अपनी मर्जी से चीजों के दाम बढ़ा दिए हैं। बताया जा रहा है कि गुटखा, बीड़ी, तंबाकू पर स्टोर मालिक मनमर्जी से दाम वसूल रहे हैं, क्योंकि दिल्ली में लॉकडाउन है, जिस वजह से चीजें नहीं मिल पा रही हैं। हालांकि इन चीजों के, आ, खाने से नुकसान जरूर है, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जो तंबाकू उत्पादों का सेवन करते हैं, लेकिन अब ग्राहकों इससे नुकसान ज्यादा पैसे चुकाने पड़ रहे हैं, यानी कि नुकसान भी हो रहा है और पैसे भी ज्यादा लोगों को चुकाने पड़ रहे हैं। अब उनकी ये नाराजगी है कि दुकानदार आखिर ज्यादा पैसा क्यों ले रहे हैं उससे। हालांकि इससे जुड़ा हुआ एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है ग्रेटर नोएडा का।
अरे शिखर कितने का? शिखर कितने का?
दो साठ रुपए का।
यार तुमने सब पे ही बढ़ा दिया हो। हाँ, कुबेर?
कुबेर दो दस।
पच्चीस रुपया पच्चीस रुपया बढ़ा दी।
कुबेर दो सौ दस की है।
हम तो जैसे जिसने मंगाई वैसे ही दे देंगे।
और शिखर? शिखर दो सौ साठ का जी।
दो साठ।
तेरे ये लाला ही तो मंगाए समीर भारी भारी करी।
दे दिया कुबेर, कुबेर दे दो बड़ी वाली।
हाँ सर ये पकड़ा दिया और क्या
अब बड़ी वाली है ना कुबेर?
हाँ यार पकड़ा दिया मैंने यहाँ पे तो और क्या लास्ट खड़े।
दे दी कुबेर दे दी।
और गाजियाबाद के लोनी में कर्फ्यू के दौरान रेस्टोरेंट बंद करने के सरकारी आदेशों की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, जिसके बाद रेस्टोरेंट संचालक पर एसपी ईरज राजा ने कार्रवाई की है। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के चलते गाजियाबाद में रात आठ बजे से सुबह सात बजे तक कर्फ्यू लागू है। गाजियाबाद जिलाधिकारी अजय शंकर पांडे ने सभी होटल रेस्टोरेंट बंद करने के आदेश दिए हैं। ऐसे में गाजियाबाद के लोनी में एक रेस्टोरेंट संचालक सरकारी आदेशों के बाद भी लोगों को रेस्टोरेंट में अंदर बिठाकर खाना खिला रहा था। इसी दौरान लोनी में पुलिस टीम के साथ गश्त कर रहे एसपी ग्रामीण डॉक्टर ईरज राजा की नजर रेस्टोरेंट पर पड़ी। रेस्टोरेंट का शटर तो बाहर से बंद था, लेकिन अंदर लाइट जल रही थी और बाहर कुछ लोगों की भीड़ थी। शक होने पर एसपी ने रेस्टोरेंट का शटर खुलवाया तो अंदर लोग बैठे मिले, जिसके बाद तुरंत कार्रवाई करते हुए रेस्टोरेंट को बंद कराया गया। वहाँ मौजूद एक युवक को हिरासत में भी लिया गया। तो गाजियाबाद के लोनी में आ, किस तरह से सरकारी आदेशों की धज्जियाँ उड़ाई जा रही, क्योंकि कोरोना गाइडलाइंस हैं जिनका सबको पालन करना है। लेकिन दूसरी तरफ आप ये देखिए कि किस तरह से एक रेस्टोरेंट जो कि खुला हुआ था, वहां पर बाकायदा लोग अंदर बैठ के खाना खा रहे थे और पुलिस की इस पर नजर पड़ी और उसके बाद इसे बंद कराया गया। कोरोना संक्रमण को लेकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारें भले ही बड़े-बड़े दावे कर रही हों, लेकिन वो सारे दावे मानो खोखले साबित हो रहे हों। दिल्ली के रहने वाले संदीप चड्ढा अपनी सास को लेकर कोरोना संक्रमित थी, इलाज के लिए दिल्ली और गाजियाबाद में भटकते रहे, लेकिन उनको सही समय पर इलाज न मिलने की वजह से एम्बुलेंस में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। बताया जा रहा कि संदीप चड्ढा अपनी सास को इलाज के लिए दिल्ली के कई अस्पताल में लेकर गए, लेकिन वहां इलाज नहीं मिला, जिसे लेकर वो गाजियाबाद के जिला संयुक्त अस्पताल भी गए, लेकिन वहां भी उनको एडमिट नहीं किया गया। कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए गाजियाबाद के जिला एमएमजी अस्पताल भेज दिया गया, लेकिन सुनीता कक्कड़ का ऑक्सीजन लेवल काफी कम था, जिस वजह से आखिरकार ऑक्सीजन की कमी और सही समय पर इलाज न मिलने से उन्होंने दम तोड़ दिया।
हाँ मेरा हमारा ये है। ऑक्सीजन खत्म हो रही है जो पता नहीं ये ये नहीं ले रही।
और देश की राजधानी दिल्ली में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। कोरोना महामारी की वजह से दिल्ली में लॉकडाउन भी लगाया गया है। इस बीच दक्षिणी दिल्ली नगर निगम की तरफ से इलाके में सैनिटाइजेशन का काम भी किया जा रहा है। साउथ दिल्ली के कस्तूरबा नगर से निगम पार्षद सीमा भूपेंद्र मलिक ने खुद इलाके में जाकर सैनिटाइजेशन का काम किया। तस्वीरें लोधी रोड कॉम्प्लेक्स की है, जहां पर निगम पार्षद के साथ निगम कर्मी और सफाई कर्मी घरों को सैनिटाइज कर रहे हैं। इतना ही नहीं, खुद निगम पार्षद सीमा भूपेंद्र मलिक ने हाथ में पाइप पकड़कर लोगों के घरों में सैनिटाइजेशन का काम कराया और इसी दौरान उन्होंने कहा कि मुझे जनता ने चुनकर निगम पार्षद बनाया है और मेरा कर्तव्य है कि अपनी जनता की मैं सेवा करूं।
हम उस माननीय निगम पार्षद जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और जिस तरह से उनका ये सराहनीय कार्य है सचमुच एक क्षेत्र के लिए और क्षेत्रवासियों के लिए एक अच्छा एक कार्य है। हम उनके इस कार्य की प्रशंसा करते हैं। आशा करते हैं कि भिन्न भिन्न समय पर समय समय पर इस तरह के और भी कार्य करते रहे ताकि समाज और क्षेत्र के जो लोग हैं वो एक स्वच्छ और एक सफलतापूर्वक जो ये जीवन जीने का एक माध्यम है वो जी सके।
कोरोना के केस दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, डेथ केस भी बढ़ रहे हैं और पॉजिटिव केस भी बढ़ रहे हैं। सभी लोग अवेयर हैं इस चीज़ से और इसी चीज़ को देखते हुए ये जेटिंग मशीन से हमने सैनिटाइज स्टार्ट किया है। लास्ट ईयर भी जेटिंग मशीन से जब क्रिटिकल कंडीशन हो गई थी तो हमने स्टार्ट किया था। अब कंडीशन फिर से ख़राब होती जा रही है तो जेटिंग मशीन से हमने स्टार्ट किया। आज हम लोधी रोड कॉम्प्लेक्स में सैनिटाइज करवा रहे हैं। आज ही यहाँ एक डेथ हो गई कोविड की वजह से, जिसकी वजह से चारों तरफ से लोग जो भी नेबर है उनको पैनिक कर रहे हैं कि ये तो इतना फैल रहा है तो आप यहाँ सैनिटाइज करवाए हैं। आज Lodhi road complex next time जब भी मिलेगी और किसी जगह किया जाएगा। इसके अलावा हमारा जो स्टाफ है वो छोटी मशीनों से भी घरों में भी जाके कर रहा है।
कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर बेहद खतरनाक साबित हो रही है। इस दौरान लॉकडाउन के दूसरे दिन हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने दिल्ली के कनॉट प्लेस का जायजा लिया। देखिए क्या तस्वीर थी वहां की।
कोरोना संक्रमण ने पूरे देश में कहर बरपाया हुआ है और इसी के चलते देश की राजधानी दिल्ली में लॉकडाउन लगा है। इस वक्त हम मौजूद हैं दिल्ली के दिल यानी कि कनॉट प्लेस में, जहां की तस्वीरें आप देख सकते हैं कि लोग बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहे हैं। इक्का दुक्का लोग कनॉट प्लेस में है। ऐसा अमूमन सीपी में देखने को नहीं मिलता है कि जब लोग ना हो।
लॉकडाउन का दूसरा दिन है, दिल्ली में लॉकडाउन लगा है। जिस हिसाब से लगातार कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए दिल्ली सरकार ने लॉकडाउन लगाया है और आज उसका दूसरा दिन है। तस्वीरों में साफ तौर पर आप देख सकते हैं ये कनॉट प्लेस है जहां पर अमूमन भीड़ बहुत ज्यादा होती है, लोग भारी संख्या में यहाँ पर मौजूद होते हैं। लेकिन आज की तारीख में यहाँ पर देख सकते हैं कि सड़कों पर केवल बैरिकेटिंग है, पुलिस वालों की तरफ से यहाँ पर बैरिकेटिंग किया गया है, जानकारी दी गई है और जगह जगह पर लगाया गया है कि आप मास्क लगाकर ही निकलें। तमाम जानकारियां यहाँ पर साझा किया गया है कि ताकि लोग बाहर ना निकलें। साथ ही दिल्ली सरकार ने भी लोगों से ये अपील किया है क्योंकि दिल्ली में चाहे बेड हो, ऑक्सीजन हो, उसको लेकर काफ़ी किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। लिहाजा कोरोना का जो संक्रमण का जो चेन है उसको तोड़ने के लिए दिल्ली सरकार ने लॉकडाउन लगाया है। और कोरोना संक्रमण की अगर दूसरी लहर की बात करें तो बताया जा रहा है बेहद घातक है और उसका साफ तौर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि लगातार जो मौत का आंकड़ा है उसमें इजाफा हो रहा है, रोज नए नए रिकॉर्ड बना रही है। इसी के चलते दिल्ली सरकार ने लॉकडाउन लगाया और दिल्ली के लोगों से ये अपील किया है कि घरों से बाहर ना निकलें, अगर ज़रूरत नहीं है तो घर में रहें ताकि कोरोना संक्रमण की जो चेन है उसको तोड़ा जा सके। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
और पूर्वी दिल्ली के मधु विहार थाने के सब इंस्पेक्टर विजय कुमार और हेड कांस्टेबल ने कल देर रात बुजुर्ग फैक्ट्री मालिक और उसके कई लोगों की पिटाई कर दी। ये पूरी जो वारदात है वो सीसीटीवी कैमरे में कैद भी हुई है, जिसके बाद मधु विहार थाना प्रभारी ने इस मामले में चुप्पी साध रखी है। दरअसल पूर्वी दिल्ली के मधु विहार थाने में तैनात सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल ने 20 तारीख की रात करीब एक बजे चंद्र विहार के एक फैक्ट्री में जाकर दो बुजुर्ग और फैक्ट्री में रहने वाले मजदूरों की लाठी डंडे से जमकर पिटाई शुरू की। जब दोनों पुलिस वालों का मन नहीं भरा तो दोनों ने बुजुर्गों को पीटना शुरू कर दिया, लेकिन उसकी ये वारदात वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।
आईओ को फोन करा जी मुझे रीजन तो बता दो कि आपने क्यों मारा घर में घुस के किसी बुजुर्ग इंसान को, दो इंसानों को।
हाँ।
कह रहा है मेरे अद्धा मार रहे थे। मैंने पूछा आपके अद्धा मार रहे थे, आप फैक्ट्री के अंदर घुसे, आपने पहले किसी को मारा और बहुत बुरी तरह मारा, इंसान ने अपने बचाव में अद्धा उठाया, वो भी आपके लगा नहीं, उसके बाद आपने फिर बुजुर्ग इंसान को मारा।
हाँ। अच्छा।
मैंने आपको अपनी गलती कहीं से कहीं तक नहीं दिख रही है, आपने दो कांस्टेबल और दो स्टार ने मिलकर इतना मारा दो बुजुर्ग आदमी को, साठ साल उम्र है इनकी, हार्ट के पेशेंट है, और इतना मारा है तबीयत से इसका कोई हिसाब नहीं।
अच्छा, कौन से थाने, क्या नाम है उनके?
मधु विहार थाना और विनय कुमार नाम है, विजय कुमार है, विजय कुमार। विजय कुमार।
क्या है ये कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल क्या है ये?
ये ऐसा ही है, दो स्टार है ये।
बताइए, मैं तो सो रहा था।
हाँ।
सोने से कहा उन्होंने लड़के से ऊपर से गेट खुलवाया, ठीक है।
हाँ हाँ।
मैंने पूछा क्या हुआ, मुझे कुछ नहीं बताया। मैं जैसे सो के उठा हूँ, वो खाना उठ के मैंने बात करी है, बात करते करते मारना चालू कर मुझे माना
हम्म। कैसे, किस, कैसे कैसे पीटा आपको? किस लाठी से पीटा, थप्पड़ से पीटा?
लाठी से पीटा, हाथ घुसे से पीटा है।
और साउथ दिल्ली के एंटी नारकोटिक सेल की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए दो नाबालिग समेत तीन आरोपियों को पकड़ा है। इसके साथ ही नारकोटिक्स टीम ने आरोपियों के कब्जे से दो मोबाइल फोन, दो लैपटॉप और दो बैग और लोहे की रॉड बरामद की है। गिरफ्तार आरोपियों में से एक की पहचान सूरज के रूप में की गई है, जो कि मदनगीर इलाके का रहने वाला बताया जा रहा है, जबकि दो आरोपी नाबालिग बताए जा रहे हैं। पुलिस के मुताबिक रात के समय में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले आरोपियों के बारे में नारकोटिक्स टीम को एक गुप्त सूचना मिली, जिसमें बताया गया कि चोरी के मोबाइल फोन, लैपटॉप बेचने के लिए कुछ लोग विराट सिनेमा अंबेडकर नगर आने वाले हैं। इस मामले की गंभीरता को देखते हुए एक टीम का गठन हुआ, जिसके बाद आरोपियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया गया और तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और खबरें आपको दिखाते हैं। एक तरफ जहाँ राहुल गांधी ने वैक्सीन की रणनीति पर प्रधानमंत्री मोदी को घेरा, तो वहीं प्रियंका गांधी ने भी प्रधानमंत्री मोदी को कोरोना महामारी को लेकर विपक्ष से चर्चा न करने को लेकर घेरा है। आपको दिखाते हैं क्या कहा प्रियंका गांधी ने, और साथ ही साथ लगातार इस पूरे मामले को लेकर जनतंत्र टीवी के संवाददाता ने भी बीजेपी सांसद सुनीता दुग्गल से खास बातचीत की है। उनका क्या कहना था, ये सुने आप।
कोरोना संक्रमण ने पूरे देश को अपने चपेट में ले लिया है। इसको देखते हुए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित भी किया, लेकिन प्रधानमंत्री के संबोधन के बाद विपक्षी दल लगातार आरोप लगा रहे हैं। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से लोकसभा सांसद सुनीता दुग्गल जी। इनसे बात करते हैं। पीएम के संबोधन के बाद विपक्षी दल ये आरोप लगा रहे हैं कि क्या अब केंद्र सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं रही?
नहीं, देखिए, ऐसी बात नहीं है। केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है और केंद्र सरकार अपनी जिम्मेदारी को ठीक तरीके से निभा भी रही है। और जिस तरह से एक के बाद एक हम लोग ये देख रहे हैं कि पहले जो है हमारे जो कोरोना वॉरियर्स हैं, सबसे पहले उनका नंबर आया वैक्सीनेशन का, और उसके बाद पैंसठ साल से ज़्यादा की उम्र के, फिर 45 से ऊपर की उम्र के, और अब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि एक मई से 18 से लेकर उससे ऊपर की उम्र के जो भी हमारे नागरिक हैं उन सबको वैक्सीनेशन लगेगा। तो हम देख रहे हैं कि इस तरह से केंद्र जो है अपना पूरा जिम्मेवारी को निभा रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि ये तो विपक्षी दलों को कुछ ना कुछ तो कहना है। उन्होंने तो वैक्सीनेशन के ऊपर भी आपने देखा कि पहले कटाक्ष किया कि ये तो भाजपा की वैक्सीनेशन है, आप बिल्कुल वैक्सीनेशन मत करवाइए और वैक्सीनेशन से लगवाते ही आपको पता नहीं क्या होने वाला है। आज ये देखिए बिल्कुल एकदम से 360 डिग्री एंगल पर चेंज हो गए हैं। तो मुझे लगता है कि विपक्षी दल जो है वो उनको कुछ ना कुछ कहना है, इसलिए अपनी जिम्मेवारी निभाते हैं कुछ ना कुछ कह के।
इसके अलावा राहुल गांधी ने वैक्सीन को लेकर ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार की वैक्सीन नीति नोटबंदी की तरह है।
आम जनता लाइनों में लगेगी, उनके धन और स्वास्थ्य का नुकसान होगा, लेकिन फायदा कुछ उद्योगपतियों को होगा।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा है कि जितने भी हमारे जो आ, सरकारी जो हॉस्पिटल्स हैं उसके अंदर इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट लगेगी और इसके अलावा अगर किसी को ये है कि मुझे जल्दी लगवाना है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाकर उसमें लगवा सकता है और उसके लिए भी जो निर्धारित उसका जो मूल्य किया गया है, अगर हम देखें तो कंपेरेटिवली दूसरे देशों के मुकाबले में वो बहुत कम है।
प्रियंका गांधी का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि दुबई में आईएसआई से बात करने का वक्त है प्रधानमंत्री के पास, लेकिन देश में विपक्षी दलों से बात नहीं करते, अगर बात करते तो कोरोना को लेकर सकारात्मक कुछ विचार देते।
देखिए, ऐसी बात नहीं है। प्रधानमंत्री जी समय समय पर जो है विपक्षी दलों से भी और सभी जितने भी हमारे देश के अंदर सभी राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, वो चाहे किसी भी पार्टी से क्यों ना हो, उन सबसे वो समय समय पर बात करते रहते हैं, उनके इनपुट्स भी लेते रहते हैं और उसके अलावा सरकार की क्या नीति है उसके बारे में भी अवगत कराते रहते हैं। मैं फिर से यही बात कहूंगी कि विपक्ष का काम है कुछ ना कुछ कहना, तो अपनी जिम्मेवारी निभा रहे हैं वो ऊटपटांग बात कर कर, लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री जी पूरा संजीदगी के साथ, संवेदना के साथ जो है वो कोरोना की लड़ाई की महामारी की, की जो लड़ाई है हमारी सबकी, तो पूरे देशवासियों को उसमें समय समय पर जो है वो बताते रहते हैं कि आप सब लोगों को किस तरह से हमें बार बार हाथों को धोना चाहिए और हमें जो है डिस्टेंसिंग भी रखनी चाहिए और इसके साथ साथ वैक्सीनेशन के लिए बार बार प्रोत्साहित करते हैं कि हमें वैक्सीनेशन जरूर करानी चाहिए।
आखिरी सवाल, विपक्षी दल लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि पहली लहर से केंद्र सरकार ने कुछ सबक नहीं लिया, क्या आपको लगता है कि पहली लहर से सीखा नहीं कुछ?
देखिए, ऐसे कि पहली लहर से आ, बिल्कुल सीखा है, आ, लेकिन क्योंकि हम ये कह सकते हैं कि जनसंख्या की दृष्टि से अगर देखा जाए तो बाहर भारत जो है वो इतना विशाल देश है कि हाँ, हम क्या कोशिश करने के बावजूद भी जो है वो इसका स्प्रेड बहुत तेज गति से हो रहा है।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे सुनीता दुग्गल जी को, जिनका साफ तौर पर कहना है कि सभी विपक्षी दलों को इस वक्त राजनीति नहीं बल्कि मिलजुल कर काम करना चाहिए ताकि कोरोना संक्रमण की जो महामारी है इससे देश निजात पाए। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, जनतंत्र टीवी, दिल्ली।
और मेट्रो न्यूज में फिलहाल इतना ही, लेकिन जनतंत्र टीवी पर खबरें जारी रहेंगी। नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.